हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल टैली आल्लाइन क्लास आज के वीडियो में मैं आपको एक इंफोर्मिशन देना चाहती हूँ बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे चैनल को देखके टैली सीख रही हैं और उनको बहुत सारी कन्फूजन भी रहती हैं तो मैं थोड़ा सा अपनी प्लेलिस्ट के बारे में उनको थोड़ा सा बता देती हूँ अगर उनको थोड़ी सी नॉलेज है तो वो अच्छे से उसमें देखके सीख सकते हैं जिसमें मैंने आपको सेल्स की एंट्रेज, परचेस की एंट्रेज, पेमेंट करना, रिसीव करना, बैंकिंग की ट्रान्जेक्शन, इंकम, एक्सपेंडीचर, बी आरेस बनाना, जी एस्टी कैलकुलेशन करना यह सारा कुछ मैंने आपको इसमें करवाया है अब हमारा जो last topic रह गया है वो हमारा रह गया है GST Adjustment GST Adjustment हमें करना है यहाँ पर मैं आपको एक बार reports दिखाती हूँ जो हम अब आगे करेंगे डिस्प्ले में आप यहाँ पर देख सकते हैं Statuary Reports में, GST Reports में GSTR 1 and GSTR 2 और GSTR 3 भी यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने पूरा 1st July से लेके 31st July तक कर GSTR 1 प्रिपेर किया है जिसमें हमारे 39 बिल्स हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं GSTR 2 में यहाँ पर हमारे पास जो total बिल्स हैं वो हमारे पास 44 बिल्स हैं हमने purchases किया हुआ है तो अब इनकी जो adjustment होगी इसमें जो हमने tax की adjustment करनी होगी वो हम कैसे करेंगे यह आप एक बार balance sheet में देखिए हमें कहां पर जाके अपनी tax liability देखनी होती है अगर आप यहाँ पर alt के साथ F1 प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपको यह duties and taxes का value दिखता है duties and taxes का जो value मेरे को यहाँ दिखाई दे रहा है यह value पर मैं rely नहीं करूंगी कि यह value मेरा सिरफ GST का है हो सकता है कि मेरा TDS हो हो सकता है TCS हो क्योंकि कोई भी tax का लेजर आप बनाओगे हो आपका duties and taxes में ही आएगा तो आपको क्या करना होता है इसके अंदर enter प्रेस करके देखना होता है अब आप देखें इसके अंदर मेरा TDS भी तो include है लेकिन मेरे को तो सिरफ GST की adjustment करनी है तो आप यहाँ पर देख रही है मेरे पास debit में भी balances है और credit में भी balances है क्योंकि मेरी sales भी हुई थी और purchases भी हुई थी तो अब हमें इनकी adjustment करनी होगी input CGST 14% की input CGST sorry output CGST 14% के साथ as it is input CGST 2.5 की output CGST 2.5 के साथ अगर है तो otherwise नहीं तो ऐसे करके हम इसकी adjustment करेंगे तो यह adjustment आपका पूरा इसका chapter एक बना के जिसमें मैं आपको एक-एक transaction करना बताऊंगी कि हम adjustment entry को कैसे करेंगे यह मैं आपको बताऊंगी अब जो हम next वीडियो में करेंगे वो मैं यह adjustment ही बताऊंगी अभी आप यह देखिए कि अगर आप playlist के through study कर रहे हैं तो आपके पास यहां पर अगर जो भी student tally ace के certification के लिए preparation कर रही है तो उनको तो सिरफ यह 20 videos अगर वो देख लेंगे अगर वो यह 20 videos सारी कर लेंगे तो tally ace के exam में जो भी questions आते हैं वो उन questions का answer easily दे सकते हैं और उनको mock test भी provide होते हैं तो mock test से उनको बहुत अच्छे से idea हो जाता है कि questions कि ताइप के आएंगे अब हम बात करते हैं tally pro और tally guru के certification की क्योंकि tally pro और tally guru के certification में हमारे पास tally का काफी content cover हो जाता है tally guru में तो सारा ही हो जाता है और tally pro में भी कुछ ही feature होते हैं जो आपके exam में नहीं आते हैं तो आप यहां पर देख रहे हैं tally pro के certification में आपको यहां पर दिखाई दे रहे होंगी 44 videos and tally guru के certification में 47 videos तो अब आप देखेंगे कि tally pro के certification में आप 44 videos यह देखेंगे प्लस आपको GST भी करना है क्योंकि इन 44 videos में GST नहीं है आपको GST करना है तो आपको इस playlist में GST नहीं मिलेगा GST के लिए आपको यह new playlist आपको दिखाई दे रही होगी goods and services tax के नाम से जिसमें 39 videos दी हुई है और इसमें से बहुत सारी तो update की भी videos होगी तो आप अपने according GST का जितना भी content है वो इसमें से पढ़ सकते हैं उसके बाद tally guru वाले जो हैं जो tally guru certification की practice कर रही है preparation कर रही है वो in 47 videos को देख लीजिए GST की playlist complete कर लीजिए plus अपना payroll कर लीजिए क्योंकि tally guru के certification में payroll की भी questions आते हैं और उसमें आपका payroll का part भी cover होता है और यहाँ पे tally guru certification में आपका दोनों में difference क्या होता है tally pro और tally guru में आपके सिरफ three contents का difference होता है first job costing जो की आपको tally guru में मिलता है tally pro में नहीं मिलता second job work order यह आपको tally guru में मिलता है tally pro में नहीं मिलता third payroll आपको गुरू में मिलता है प्रो में नहीं मिलता तो यही तीन जो extra videos होंगी वो आपको यहाँ tally guru में extra दिखाई दे रही होंगी बाकि सारा जो syllabus है वो tally pro वाला ही tally guru में है बट टेली गुरू यह होता है कि पूरा expert level का certification हो जाता है तो आप इसको कर सकते हैं यह certification playlist के थूँ अगर आप इनको study करेंगे तो आप यह कर सकते हैं अब यह जो playlist है वो पूरी complete हो चुकी है अब मेरेको इसमें कोई भी और videos को add करने की जरूरत नहीं है आप यहां पर इन 44 videos को देखेंगे प्लस आप GST कर लेंगे तो आपका टेली प्रो का certification के लिए आप prepare हो जाएंगे और टेली गुरू में अगर आप 47 videos यह देख लेंगे 39 GST की videos देख लेंगे 13 payroll videos देख लेंगे तो आप टेली गुरू के लिए prepare हो जाएंगे तो all the best अगर आप preparation कर रहे हैं तो आप अच्छे से preparation कीजिए certification के लिए आप मुझे call कर सकते हैं बहुत जल्थ में आपके सामने टेली GST की adjustment की entrance लेके आऊंगी thank you thank you so much for watching this video